तो सुवागत भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपिम फैंटेसी एक्सपर्ट पर और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूँ जो वीवो प्रो कबड़ी लीग है इसका भाई जो आज के दिन का तीसरा मैच और टूनामे वीडियो को स्टार्टिंग से लेके अंड तक कंपलेट देख लीजिएगा और वीडियो का कोई भी पार्ट आपको यहां से स्किप नहीं करना है अधर वाई आपका इसमें लोस हो सकता है लेकिन अगर आप वीडियो का एंड तक देखोगे न तो इस मैच में काफी जादा शांदार विनिंग करने वाले हो यहां पर भाई कुछ ऐसे प्लेयर से जिनका सेलेक्शन काफी कम मिलेगा लेकिन वो आपके लिए इंपोर्टेंट जादा रहेंगे और कुछ ऐसे प्लेयर से जिनका सेलेक्शन आपको काफी हाई मिलेगा लेकिन वो आपके लिए इतने इं differential role play कर सकते हैं हमारे लिए वो सारी players आपको मैं आपर बताने वाला हूँ ठीक है तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है अब अगर यहां से बाई बात करें match के बारे में तो चलिए सारी update मैं आपको यहां से दे देता हूँ कौन से क्या कुछ player आपके लिए important रहेंगे, कौन से player आपके लिए GL, mini GL में important रहेंगे सारी चीज़े मैं आपको यहां से बताने वाला हूँ तो अब चलिए भाई यहां से बात करते हैं सबसे पहले match की timing की तो 9 बज़ कर 30 मिनट पर match यहां खेला जाएगा दोनों टीम्स की performance आप देख लीजिए जहां पर भाई UP उद्धा की टीम win तो कर रही है बट consistently win नहीं कर रही है एक match जीत रही है फिर जीत रही है फिर आर रही है तो इन्होंने total 4 match विन किये और 4 ही match भाई यह हार किया रहे है वहीं अगर भाई बात करें पुनेरी पल्टन की तो पुनेरी पल्टन लास्ट के भाई 6 matches में undefeated है 6 matches से यानि कि इन्होंने कोई match हारा नहीं है 5 match उसमें से जीते एक match टाई खेल है बट लोस इन्होंने एक भी नहीं लिया है अब अगर बात करें इस match में कौन जीत सकता है तो देखें दोनों टीमें अच्छी है लेकिन थोड़ा सा advantage मैं आपर देकर चलूँगा पुनेरी पल्टन को इसका एक reason है कि इनका defense काफी बैतर खेल रहा है अगर compare करोगे यहां से यूपी योदा के defense यूपी ओधा का defense भी काफी experience से काफी अच्छे अच्छे players से लेकिन खेलने के जब बात आती है वहाँ पे भाई थोड़ा सा upper end आपको देना ही पड़ेगा पुनेरी पल्टन को क्योंकि इनका defense सच में genuinely अच्छा खेल रहा है अब अगर बात करें भाई कौन जीच सकता है तो मैं आपको अल्टरी बताई चुका हूँ मैं वापस इसी topic पर आ गया सबसे important चीज मेरे भाई telegram channel जरूर join कीजिएगा क्यों क्योंकि भाई देखे जो भी मेरी final update रहेगी final team रहेगी वो मैं telegram पर share करूँगा telegram channel आपको join करना बहुत ज़्यादा जरूर है यहाँ पर अगर बात करें जो last यह match खेले गए थे कलका तो rest था कबड़ी में परसू की जो match थे ना वो आप यहाँ पर देख सकते हो single ended लिया आपके भाई ने आपर winning करवाई है ठीक है कोई अगर ऐसी winning करवा दे ना small league में मैं guarantee दे रहा हूँ यहाँ पर आप देख सकते हो भाई 800 winners में से rank 1 लेके आना कोई भाई छोटी बात नहीं है ठीक है और 800 तो winners है यह मतलब यहाँ पर भाई exact sports में कोई दिख नहीं रहे कहाँ पर कितने थे बट हाँ यह आप में से किसी member ने बेज़ा था आप देख सकते हैं आपर भाई 800 sports में आपर एक तरफा winning आपका भाई करवा रहे है ठीक है यहाँ पर आप देख सकते हो यह वाई small league में आप देख सकते हो rank एक आपके भाई की ही है मतला हमारी नहीं है हमारी किसी subscriber की है इसलिए आपको बार बार बोलता हूँ बाई टेलेग्राम पर आपको final team तो मिलेगी मिलेगी लेकिन जो important update होती है न grand league की वो भी मिलते साथ ही साथ दो grand league की team भी मिलती है तो telegram channel जरूर से join कर लिया कीजिएगा अब अगर बात करें आपर भाई सबसी important चीज is starting seven UP की starting seven देखते हैं उसके बाद भाई आपर देखेंगे जो पुनेरी की team है इनकी starting seven तो surrender गिल right side से read करेंगे परदीप नर्वा लेफ्ट साइड से read करेंगे टीम की भाई 95% रेड यही दोनों करेंगे बाकी बची 5% रेड यहां पर रोही तोमर की हिस्से में आ जाएंगे वहीं अगर बात करें आपर left cover की तो आशू सिंग खेलेंगे नितेश कुमार भाई right corner खेलेंगे सुमित सांगवान left corner और सुमम कुमार left cover खेलेंगे ठीक है तो यहां पर अगर बात करें इनके जो corner है सुमित और नितेश बहुत ही शांदार है और भाई इनका coordination काफी कमाल का भी है लेकिन जो इनके cover है ना वहां पर भाई आशू तो काफी खतरनाख है लेकिन सुमम थोड़े से लाल के यहां पर नजर आते हैं तो यह चीज़ आपको ध्यान में रखनी है अब आ जाते भाई यहां पर पुनेरी पल्टन की तरफ तो last match भाई असलम इनामदार नहीं खेले थे injured थे अब दिक्कत क्या है कि भाई यह इनकी injury से क्या है कि इनके जो पुनेरी की टीम है ना इनको 10 पॉइंट का फरक पड़ जाता सीधा सीधा बात यह नहीं है कि यह मतलब कुछ मतलब इनके लावा कोई 10 पॉइंट निकाल नहीं सकता यह जितनी जल्दी रेडर खतम करते हैं और जाके सीधा बोनस लेके आते हैं वो भाई बहुत कम रेडर कर पाते हैं ठीक है तो यह एक थोड़ा सा इनके उपर मतलब इनकी टीम के वाथ थोड़ा सा माइनस पॉइंट रहेगा अगर यह नहीं खेलते हैं तो इनकी जग़ब पर लास्ट मैच में आकास चिंदे खेले थे जो की तरीके से खेला था तेरह यह बारा पॉइंट निकाले थे साइद बारा पॉइंट थे ठीक है बट इसकी एक खासियत क्या है कि यह सारे टच्च पॉइंट में बिलीव करता है यह वाई बोनस हो गए नहीं निकालता और पॉइंट जितने रेडर लेगा ना उतने वाई हमारे फाइदे होंगे अब असलम इनामदार के 20 पॉइंट और मोहित गोयत के वाई 8 पॉइंट बराबर हो जाते क्योंकि असलम इनामदार के 20 पॉइंट में से 16 पॉइंट तो बोनस से ले आते कभी-कभी मतलब मैं मज़ा कर मोहित गोयते 12 पॉइंट लेके आएगा तो 11 टच के लेके आएगा और भाई 10 मतलब जो एक पॉइंट वो बोनस अभी लास्ट मैच की इसकी परफॉर्मेंस में आपको दिखाता हूँ यहां से आपको खुद पता लग जाएगा क्या कुछ यहां पर मोहित गोयत यहां पर आप देख सकते हो ठीक है 11 टच पॉइंट और यहां पर भाई टोटल 12 पॉइंट थे और वही तो यह चीज़ आपको दयान में रखनी है ठीक है और सूपर टैन करता है उसके अलग और टैकल भी कर लेता है तो आपके लिए बहुत शानदार प्लेर रहेगा ठीक है 100% ट्राइ करेंगे असलम इनामदार अगर खेलेगा तो अच्छी बात नहीं खेलेगा तो भाई करी क्या सकते हैं मौमद इसमाइल नवीवक्स लगातार फ्लोप चल रहा है मेरे को लग रहा था किया और शायद असलम की ना होने पर इसमाइल नवीवक्स चलेगा क्योंकि इन्हें रेड जादा मिलेगे लेकिन ये फिर भी नहीं चले वाई संकेत सावंथ राइट कवर खेलेंगे वही अगर बात करें जादो वाला साइद लेफ्ट कवर खेलेंगे सोमबिर लास्ट मैच भाई खतरनाख परफॉर्मेंस सोमबिर की परफॉर्मेंस आपको दिखाता हूँ लास्ट मैच शाएद आई-फाइफ भी कंप्लेट किया था नहीं चार टैकल थे भाई आई-फाइफ नहीं हुआ था कंप्लेट काफी अच्छे खेले थे चार टैकल लिये थे वही अगर बात करें फजल अतर चली भाई लगातार बैतरीन खेल रहे फजल अतर चली पर लेफ्ट कोर्नर है कोन यहां से फजल अतर चली तो फजल अतर चली के सामने से सुरिंदर का पॉइंट निकालना काफी ज्यादा मुश्किल हो जाएगा ठीक है लेफ्ट कोर्नर पर से अब वहीं अगर बात करें इनके राइट कोर्नर जो कि सोमविर आप सोमविर भी ला साइड से रेड करेंगे अगर यहां से बात करें मोहित透 मौहम्मध इसमेल लेवक्स दोनों उल्म।स्ट राइट से करें असलम लेफ्ट से जाते हैं ठीक है तो ये चीज आपको द्यान में रखने हैं पहले राइट तो इनका we pourquoi सुमीर संगवन आज की मैच में और ट्राई करते हैं यह से टीम बनाने की तो यह से तीनों तो हम यह रेडर लेके चलेंगे अब भाई हमें मैनेज करने क्रेडिट ठीक है तो यहां से गुर्दी सच में गुर्दीप लास्ट मैच में भाई क्या ही खेला था बंदा अगर स्टार्टिंग साउन में वहगा तो इसके अलाव आएंसे सुमीत आप आपके पील इंपूर्टेंट रहेंगे में सुमीत कर लिया और सुमीत को ट्राइब कर लिया'M आशु को मिर्क das प्र्वाईयों करने पर ठाइन करने butterfly करने क्रेडिट मैंनेज मिले और इनके वाई रेड में नो तो टच और चार बोनस टोटल इन्होंने तेरा पॉइंट निकाले ठीक है तेरा पॉइंट के वाई इन्हें 112 पॉइंट मिले और यहाँ पर डिफरेंस देखना है और सुरेंदर का देख लिया अब मोहित का देखो मतलब पॉइंट इन्होंने 12 निकाले लेकिन यहाँ पर पॉइंट 143 तो यह डिफरेंस आ जाता है भाई यह ऐसे प्लेयर्स का डिफरेंस यह मैटर करता है तो कैप्टन सी मैं मोहित को दूँगा वीसी के अगर बात करें तो वीसी भाई आप यहाँसे फजल को दे सकते हो ठीक है या फिर भाई आप यहाँसे परदीप को दे सकते मैं अभी के लिए परदीप को दे रहा हूँ यहां से अगर बात करें बाई टीम के प्रव्यू की तो वो आपके सामने है यह ओल्मोस्ट ओल्मोस्ट फाइनल टीम है बाखी कुछ भी अगर चेंजमेंट होता है तो उसकी इंफोर्मेशन डारेक्ट आपको मेरे टेलेग्राम चैनल पर मिल जाएगी टेलेग्राम चैनल बा मिलता हूं आपसे मैस टाइम पर टेलेग्राम चैनल पर तब तक के लिए जय हिंद वंदे मात्रम